सभी को नमस्कार और स्वागत है आप सभी का EAD ONLINE CLASSES में। जैसे कि आपको पता ही है कि हमारी सीरीज चल रही है एक नंबर पक्का। आपका हर एक वीडियो में एक नंबर पक्का करवाया जा रहा है और अगर आप ये वीडियोस ध्यान से देखते हुए चल रहे हैं और जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ वो करते हुए चल रहे हैं तो आपका एक नंबर कहीं नहीं जाने वाला, ठीक। तो इसी सीरीज में आज हमारा टॉपिक है टाइम एंड वर्क, ठीक। टाइम एंड वर्क से क्वेश्चंस बनते हैं, काफ़ी सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं। आज मैं आपको केवल बेसिक चीज़ें समझाऊंगा कि कैसे क्वेश्चंस को हम हैंडल करेंगे, ठीक है। अगर हम बात करें, सबसे पहले बात समझते हैं यहाँ पे <clears throat> कि जैसे कोई पर्सन, let us suppose मेरे पास एक पर्सन है ए, और ए किसी कार्य को, कोई भी वर्क है उसको 20 डेज में कंप्लीट कर रहा है। क्या कर रहा है वो? उस वर्क को 20 डेज में कंप्लीट कर रहा है। तो यहां से हम बातें समझते हैं कुछ। सबसे पहली बात, अगर हम निकालना चाहें इसका वन डे का वर्क, वन डे का वर्क का मतलब होता है आपका एफिशिएंसी जिसे हम कहते हैं। तो यहां से हम ये कह सकते हैं कि अगर किसी पर्सन की मुझे एफिशिएंसी निकालनी है या फिर वन डे का वर्क निकालना है, तो एफिशिएंसी या फिर वन डे का वर्क आपका होगा वन अपॉन जितने टोटल डेज उस वर्क को कंप्लीट करने में लग रहे हैं। तो हम कह सकते हैं वन अपॉन डेज, ठीक है भाई। ये मेरी क्या हो जाएगी, एफिशिएंसी हो जाएगी। वैसे अभी हमें एफिशिएंसी की जरूरत नहीं पड़ने वाली, लेकिन फिलहाल अभी आप देख लीजिए क्या चीजें करनी होंगी। सेम एज अगर मुझे डेज निकालने हैं तो मैं एफिशिएंसी का रिवर्स कर दूंगा तो मेरे पास डेज आ जाएंगे। तो मैं डायरेक्ट आपको क्वेश्चन पे लेके चल रहा हूँ और हमें कैसे हैंडल करने क्वेश्चन वो देखते हैं। तो ए अगर किसी वर्क को 20 डेज में कर रहा है और बी उसी वर्क को 30 डेज में कर रहा है, क्या कर रहा है बी उसी वर्क को 30 डेज में कर रहा है, और आपसे पूछा जाए कि दोनों ने साथ में काम किया, काम कितने दिनों में खत्म हुआ, तो भाई आपने कहा सर इसमें इतनी कौन सी बड़ी बात है, आराम से सॉल्व कर लेते हैं भाई। आपने निकाल लिया ए का one day work is one day work, मतलब ए का एक दिन का काम। मेरी बात ध्यान से समझिएगा पहले, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन इसी तरह से इसी फॉर्मेट में सॉल्व किए रहते हैं सारे बुक्स में भी, ठीक है। तो ये वन अपॉइंट ट्वेंटी आपने लिख दिया। सेम आज आपने बी का B's one day work find out किया और वो वन अपॉन थर्टी आ गया। और अगर मुझे दोनों का एक साथ का वर्क निकालना है ए प्लस बी, कि दोनों एक साथ काम करेंगे तो काम कितने दिन में खत्म होगा, तो आप एक बात समझिए मेरी, आप इसे ऐसे नहीं कर सकते आपने ट्वेंटी प्लस थर्टी ऐड कर दिया, ठीक है। दो पर्सन को अगर आप साथ में ऐड करवा रहे हैं तो उनकी एफिशिएंसी ऐड होती है, डेज ऐड नहीं होते हैं, एफिशिएंसी ऐड होगी। तो यहाँ से हमने इनकी एफिशिएंसी को ऐड करना है, हमने एफिशिएंसी निकाल चुके हैं one upon twenty plus one upon thirty.
तो अगर हम यहाँ थोड़ा ध्यान से देखें तो ये हो जाएगा मेरे पास सिक्सटी, सो ट्वेंटी थ्री जा एंड थर्टी टू जा, तो ये आ जाएगा मेरे पास फाइव अपॉन सिक्सटी। आप देखेंगे ज़्यादातर बुक्स में यही आपको फॉर्मेट मिलेगा। तो इसका वन डे का वर्क इनका फाइव अपॉन सिक्सटी और फाइव से हम अगर कट करेंगे तो ये आ जाएगा मेरा वन अपॉन ट्वेल्व। एफिशिएंसी आ गई है दोनों की वन डे की। वन डे का वर्क का मतलब है उन दोनों की एफिशिएंसी आ चुकी है वन अपॉन ट्वेल्व है, ठीक है। तो अगर पूछा जाए कि भाई डे कितने डेज में वर्क कंप्लीट होगा, तो डेज में हो जाएगा, इसका रिवर्स कर देंगे तो ट्वेल्व डेज में वर्क कंप्लीट हो जाएगा। जब दोनों साथ में वर्क करेंगे तो ट्वेल्व डेज में वर्क कंप्लीट हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? बट हम क्वेश्चंस को इस तरह से नहीं करेंगे, हम क्वेश्चंस को एक डिफरेंट वे से सॉल्व करेंगे, जो मैं आपको अभी दिखाता हूँ कि किस तरह से हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है। बात क्लियर हो रही है? ठीक, अब मेरी बात समझिए। तो कैसे सॉल्व करेंगे हम इसको, इस बात को समझो। हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे एक वर्क एज्यूम कर लेते हैं अपने अकॉर्डिंग। क्या कर लेते हैं भाई, एक वर्क एज्यूम कर लेंगे हम अपने अकॉर्डिंग। जैसे कि मैंने यहाँ पे वर्क ले लिया सिक्सटी। अब वर्क वो लिया जाएगा, ऐसा नंबर लिया जाएगा जो इन दोनों से डिवाइड हो जाए, या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि एलसीएम ले लिया हमने। क्या ले लिया? एलसीएम ले लिया हमने। तो भाई let us suppose मैंने ये माना कि सिक्सटी टॉफी है हमारे पास और ए उन साठ टॉफियों को तीस बीस दिन में खा रहा है और बी उन साठ टॉफियों को तीस दिन में खा रहा है। तो यहां से अगर हम बात करें तो ए की अगर मैं बात करूं तो ए एक दिन में कितनी टॉफी खाएगा भाई? तीन टॉफी खाएगा। एक दिन में कितनी टॉफी खाएगा? तीन। अगर मैं बात करूंगा बी की, तो बी तीस दिन में साठ टॉफी खा रहा है, तो एक दिन में कितनी खाएगा भाई? दो। कितनी खाएगा? दो। इन दोनों भाई साहबों को हमने साथ में कहा कि भाई तुम साथ में करो काम, तो ए प्लस बी के लिए क्या हो जाएगा? ये एक दिन का काम पांच हो जाएगा। कितना कर पाएंगे एक दिन में? पांच काम कर पाएंगे। और टोटल वर्क कितना है भाई? साठ है, तो हम कर लेंगे इसे साठ बटे पाँच, मतलब मेरे पास आ जाएगा ट्वेल्व डेज। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं क्वेश्चंस को। हम वर्क अपने अकॉर्डिंग एज्यूम करेंगे और टाइम एंड वर्क के सारे क्वेश्चंस आप इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं, इसमें कोई इश्यू नहीं आने वाला है। बात समझ में आ रही है आपको? तो किसी भी तरह का आप क्वेश्चन कर सकते हैं। एक क्वेश्चन और ले लेते हैं इसमें, फिर आगे बात करेंगे। देखिए <clears throat> अगर हम देखें इसमें, जैसे कि मैं ले लूँ एक क्वेश्चन कि ए बारह दिन में काम खत्म कर रहा है, ट्वेल्व डेज में, जो बी है वो पंद्रह दिन में काम खत्म कर रहा है, फिफ्टीन डेज में, और जो सी है वो थर्टी डेज में काम खत्म कर रहा है, तीस दिन में काम खत्म कर रहा है, ठीक है ना। तो फिर से कहानी वही, हम क्या करेंगे यहाँ पे एक टोटल वर्क एज्यूम कर लेंगे कि टोटल वर्क क्या होने वाला है। तो हमने यहाँ टोटल वर्क एज्यूम कर लिया और टोटल वर्क हमारे पास, मैं पहले कह रहा हूँ कि ऐसा नंबर लेंगे जो तीनों से डिवाइड हो जाएगा, तो जैसे यहाँ पे क्या है मेरा सिक्सटी आ गया फिर से। तो ए की अगर मैं बात करूँ तो ए का वन डे का वर्क हो जाएगा फाइव, बी का वन डे का वर्क हो जाएगा फोर और सी का वन डे का वर्क हो जाएगा थ्री, सॉरी टू। बात समझ में आ रही है? सिक्सटी को मैं टोटल वर्क अपने अकॉर्डिंग एज्यूम कर रहा हूँ, आप वन ट्वेंटी भी लेंगे तो भी आंसर आपका राइट आने वाला है। तो तीनों ने भाई साथ में काम किया तो आपका A plus B plus C हो जाएगा। हमारे पास आ जाएगा पाँच चार नौ और दो ग्यारह, टोटल वर्क कितना आ गया हमारे पास इलेवन आ गया, ठीक। तो ये आ जाएगा हमारे पास अब जो डेज लगेंगे इन तीनों को साथ में सिक्सटी बाई इलेवन और we can say five five by eleven days. तो तीनों मिलके इतने दिनों में इसे ख़त्म कर देंगे। बात समझ में आ रही? तो कुछ इस तरह से क्वेश्चन हैंडल किए जाते हैं। इसी मेथड से आप क्वेश्चंस कर सकते हो जिसमें कोई काम छोड़ के चला जाता है या नया पर्सन आ जाता है। इसी मेथड से आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं पाइप एंड सिस्टम के नल और टंकी वाले, ठीक। तो इसी तरह से मैं और भी क्वेश्चंस आपको करवाता रहूँगा इसमें। बाकी नेक्स्ट आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में। वीडियोस को आप लाइक एंड शेयर कीजिएगा। किसी भी तरह का कोई क्वेश्चन आपका होता है तो कमेंट जरूर कीजिएगा, वीडियो के वीडियो के आपके पास कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.